स्वागत है आप लोग का UPPSC mentor group पे। हम लोग कल के लेक्चर में प्रियम्बल से जो क्वेश्चन बन सकते थे और कथन वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि किस विद्वान ने क्या कहा, वहां से क्वेश्चन बन जाता है, अक्सर गलत हो जाता है। तो हम लोग टारगेट वो कर रहे हैं प्रश्न जो किसी टेस्ट में आए नहीं हैं या लोग देते नहीं हैं या हमें कहीं उनसे मुलाकात नहीं होती है उन प्रश्नों से, तो उन प्रश्नों पर विचार कर रहे हैं। साथ ही साथ हम लोग वो प्रश्न जो गलत हो जाते हैं, थोड़े से माइन्यूट कहते हैं ना कि दिमाग के लोचा हो जाए या कुछ भी हो जाए, उससे गलत हो जाते हैं, उन प्रश्नों को देख रहे हैं। तो देखो प्रियम्बल देख लिए, फंडामेंटल राइट के कुछ पोर्शन देख लिए। उस पोर्शन में एक आता है आर्टिकल 19, स्वतंत्रता का अधिकार में, ठीक है। ऐसे स्वतंत्रता का अधिकार में आपको मालूम ही होना चाहिए, ये अगर आप लोग नहीं देखे होंगे जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है वो आप जाइएगा इस चैनल पे, इम्पोर्टेंट आर्टिकल के लिए वीडियो बना रखे हैं। तो आपको क्या करना है, 1 से 51 तक के आर्टिकल तो रटा होना चाहिए, इसको मतलब छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। तो 1 से 51 तक का आर्टिकल क्या होना चाहिए, रटा होना चाहिए। तो स्वतंत्रता के अधिकार में देखो 19 से 22 तक आता है, लेकिन 19 में 6 है, उन 6 का क्या होता है ना कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन आता है। तो उसका एक ट्रिक है, ट्रिक ये है कि साम रिसाइड इन पोलैंड, बस इसको याद रखना है। और यही सीक्वेंस है। एस फॉर क्या है, स्पीच है, पहले यहां बता दे रहे हैं उसके बाद चलेंगे, स्पीच है, ठीक है। ए फॉर असेंबली है, ए फॉर एसोसिएशन है और एम फॉर माइग्रेशन है। तो पहले ये चार देख लेते हैं। तो देखो साम के नाम से याद रहेगा कि साम में क्या करना है, पहले देखो स्पीच का मतलब है कि विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो 19(1) लिखोगे, उसके बाद ए चपका दोगे कि क्योंकि ये एक नंबर पे आ रहा है तो ए होगा, ठीक है। तो विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो जाएगा। और दूसरा क्या है, शांतिपूर्ण और शस्त्र रहित सम्मेलन की बात की गई है। सम्मेलन करोगे तो सम्मेलन कैसा होगा, शांतिपूर्ण होना चाहिए, शस्त्र रहित होना चाहिए। तो आप असेंबली कर सकते हो, सम्मेलन कर सकते हो, मिल सकते हो, लेकिन शस्त्र नहीं होना चाहिए, शांतिपूर्ण करना है। एसोसिएशन का मतलब संस्था, सहकारी संस्था की स्थापित करने की बात किसमें कहा गया है, 19(1)(c) में, ठीक है। और भारत में कहीं भी आने जाने का स्वतंत्रता अर्थात माइग्रेशन का, माइग्रेशन तो सब लोग जानते होंगे, इंग्लिश वाले भी और हिंदी वाले भी, ठीक है। तो माइग्रेशन मतलब कि कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता। ये चार हमारे क्लियर हो गए शाम से। रिसाइड में आर लेंगे, ठीक है। आर का मतलब क्या है, रेजिडेंट।
रेजिडेंस, रेजिडेंस मतलब जहां आप रहते हैं, निवास करते हैं। तो उसके बाद आ जाएगा कि भारत में कहीं भी निवास करने का, ठीक है, और बस जाने की स्वतंत्रता, निवास करने और बस जाने की स्वतंत्रता। एफ हटा दिया गया था 44वें संविधान संशोधन द्वारा, तो इसकी जिक्र ही नहीं करना है। जी में क्या है, बस ये एफ वाला ध्यान रखना, हटा दिया गया है। और देखो इन पोलैंड, पी फॉर क्या है, प्रोफेशन, प्रोफेशन, तो प्रोफेशन का मतलब कि व्यवसाय, तो कोई भी पेशा या व्यवसाय करने की स्वतंत्रता इसमें दी गई है। तो हमने 6 आर्टिकल 19 के जो कंफ्यूज करते हैं उसको एक ट्रिक के माध्यम से याद किया, सैम रिसाइड इन पोलैंड, ठीक, आप लोग लिख लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। देखो यहां से केस बहुत अच्छे अच्छे पूछे जाते हैं और अक्सर क्या होता है, मिस्टेक हो जाता है। तो पूछा जाता है कि प्रेस की स्वतंत्रता, पहली बात तो यही पूछ लिया जाता है कि प्रेस की स्वतंत्रता कौन से आर्टिकल में डिसाइड है। तो ये ध्यान रखना, प्रेस की स्वतंत्रता आर्टिकल 19(1)(a) में है, प्रेस की स्वतंत्रता। और कौन से सुप्रीम कोर्ट ने कौन से वाद में बोला था, तो इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर बनाम भारत संघ था 1985, उसमें 19(1)(a) के तहत अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में प्रेस की स्वतंत्रता को माना था अपने वाद में। कौन से वाद था, तो इंडियन एक्सप्रेस न्यूज वाद था, ठीक, पहला। दूसरा क्वेश्चन है कि ध्वज फहराने की स्वतंत्रता किस में आता है, जो झंडे फहराते हैं, ध्वज फहराते हैं, वो किसके अंदर आएगा, तो ध्यान रखना ये भी 19(1)(a) के तहत आएगा, अर्थात विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में आएगा ध्वज फहराने का। तो कौन से केस में बोला गया था, तो नवीन जिंदल केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था और मौलिक अधिकार घोषित किया था इसको। ध्वज फहराने की स्वतंत्रता पूछ ले कि ये आपका विधिक अधिकार है कि मौलिक अधिकार है, तो ये मौलिक अधिकार है, ठीक, दो हो गया। तो इंडियन एक्सप्रेस केस बहुत important, Naveen Jindal case very important. अब आ जाते हैं इमैनुअल केस या इमैनुअल बनाम केरल राज्य। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था इमैनुअल केस में कि मौन रहने की स्वतंत्रता, मौन रहने की स्वतंत्रता जो है वो कौन से आर्टिकल के तहत है, तो वो भी 19(1)(a) के तहत मौन रहने की स्वतंत्रता दी गई है। तो पूछ लिया जाएगा कि मौन रहने का अधिकार फंडामेंटल अधिकार है कि क्या है, कौन सा अधिकार है, तो फंडामेंटल अधिकार है। कौन से वाद में बोला गया था, तो इमैनुअल बनाम केरल राज वाद में बोला गया था, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसी में बोला था कि किसी राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। जब मौन रहने का अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, तो राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। किसमें बोला था, इमैनुअल केस में बोला था, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। अब आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट में। देखो नेक्स्ट आने से पहले कुछ क्वेश्चन है, ध्यान रखना। आप देखना, निद्रा का अधिकार, निद्रा का अधिकार कौन से आर्टिकल में आता है? पहला ये क्वेश्चन। अपना जीवन साथी चुनने का, जीवन साथी चुनने का अधिकार किसमें आता है? ये दूसरा क्वेश्चन। तो ऐसा लगता है ना कि निद्रा का अधिकार हमारा क्या है, मौलिक अधिकार तो होना ही चाहिए। तो ये ध्यान रखना कि 21 में आता है, ये भी 21 में आता है। और जीवन साथी जो आप विवाह करते हो तो अपने जीवन साथी को चुनते हो तो वो स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है, मतलब आर्टिकल 19 नहीं है, ध्यान रखना 21 है, ठीक है ना। स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार कौन सा है? तो आर्टिकल 21 है। तो आर्टिकल 21 में जितने प्रावधान दिए गए हैं ना वो जरूर पढ़ना जब पढ़ रहे होगे। और हमने बताया ना निद्रा का, निजता का, ठीक है, इंटरनेट सेवा, वो सब आर्टिकल 21 के तहत आते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं गलती करना कि जीवन साथी को अपने स्वतंत्र रूप से चुनते हो तो स्वतंत्रता का अधिकार 19 मार के आ जाओ, नहीं मारना, गलत हो जाएगा। एक आर्टिकल है, सब देखो जो फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट कहां से है? 12 से लेके 35 तक की बात की जा रही है, ठीक है। तो 12 तो क्या है, 12 तो राज्य का परिभाषा दिया गया है, ठीक। 13 में क्या है, तो 13 में अगर संसद कोई कानून विधान संविधान सम्मत न बनाए, संविधान सम्मत न हो, तो वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट क्या कर सकता है, उसको रद्द कर सकता है, ये बोला गया है सिंपल भाषा में देखें तो 13 में। और 14 के बाद तो स्टार्ट ही हो जाता है। तो जितने आर्टिकल पढ़े हैं उसमें सबसे कंफ्यूजिंग आर्टिकल अगर देखें तो सबसे ज्यादा अगर याद नहीं रहता है वो आर्टिकल है, एक आर्टिकल है 20, आर्टिकल नंबर 20। तो आर्टिकल नंबर 20 क्या बोलता है? तो आर्टिकल नंबर 20 ये बोलता है कि हमें अपराधी ठहराए जाने से संरक्षण, संरक्षण की बात करता है, अपराधी ना ठहराया जाए, ठीक है। तो अपराधी ठहराए जाने से संरक्षण की बात कौन करता है? 20, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब 20 के तीनों जो क्लॉज हैं 1, 2 और 3, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो कभी कभी ये 1 2 करके कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखना। देखो कहा है कि पहला क्या बोल रहा है 20(1 में, 20 तो समझ गए ना, अपराधी ठहराए जाने से संरक्षण है, ठीक है। अब 20(1 क्या बोलता है, 1 कहता है कि साहब हमें तब तक अपराधी नहीं ठहरा सकते जब तक हम कानून का उल्लंघन ना करें, कानून का उल्लंघन नहीं करें। पहला बोल रहा है कि जब तक हम कानून का उल्लंघन ना करें तब तक हमें आप अपराधी नहीं ठहरा सकते, ठीक है। और दूसरा बोलता है जो कानून में सजा दिया गया होगा ना, उस सजा से हमें अधिक सजा नहीं दे सकते। तो पहला बोल रहा है कि हम अगर कोई कानून के खिलाफ जाते हैं, उल्लंघन करते हैं, तभी हमें अपराधी ठहराया जाएगा। और दूसरी बात, उस कानून में जो सजा दिया गया है उस सजा से अधिक हमें सजा नहीं मिल सकता, पहले बात। तो दूसरा क्लॉज में क्या बोलता है, दूसरा क्लॉज ये बोलता है कि हम कोई एक अपराध किए, तो हम एक अपराध के लिए ऐसा नहीं हो सकता कि एक से अधिक बार दंड दिया जा सके। एक से अधिक बार क्या करो, दंड दो। हमने अपराध एक ही किया है तो हमको दंड भी एक बार ही मिलना चाहिए। ये कौन सा बोलता है? दूसरा बोलता है। और तीसरा बोलता है, क्लॉज तीसरा बोलता है कि किसी व्यक्ति को अपने विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। गवाही देने के लिए बाध्य नहीं कर सकते हो कि हमको मान लो कि अपराधी बना दिए और पुलिस वाले लट्ठम लठ चला रहे हैं और कह रहे हैं कि अपनी अपराध को स्वीकार करो और गवाही भी दो, तो अपने खिलाफ आप बाध्य नहीं हो, क्या बाध्य नहीं हो गवाही देने के लिए। Very important. अब आ जाते हैं इसके थोड़ा सा डेप्थ में। जो बोला है कि एक बार एक अपराध के लिए एक से ज्यादा हमें दंड नहीं मिलना चाहिए, लेकिन है यहाँ पे अपवाद है। अपवाद क्या है कि अगर न्यायिक दंड है ना, उसके लिए लागू है कि एक बार में सिर्फ एक बार एक अपराध के लिए एक बार ही दंड दिया जा सकता है, एक से अधिक बार दंड नहीं दिया जा सकता है। ये सिर्फ न्यायिक दंड के लिए है। लेकिन अगर विभागीय हो दंड तो उसमें ये लागू नहीं होता है, ध्यान रखना। तो ध्यान से पढ़ना, न्यायिक दंड दिया है कि विभागीय दंड दिया है। अगर विभागीय दंड है तो उसमें एक अपराध के लिए एक से अधिक बार दंड दिया जा सकता है। विभागीय का मतलब समझो आराम से कि किसी विभाग में आप क्या हो, नियुक्त हो, और वो क्या हो सकता है कि उस विभाग का जो सुप्रीम है, जो देख रेख करता है, वो दंड दे सकता है, एक से अधिक बार दे सकता है। लेकिन न्यायिक दंड में ही अप्लीकेबल है कि एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार दंड नहीं दिया जा सकता। I think clear हो गया होगा यहां से। अब आ जाते हैं प्रश्न यहाँ पे आता है कि कौन से वाद में वाद की बात किया गया है, कौन से वाद में सुप्रीम कोर्ट विधि की उचित या सम्यक प्रक्रिया का लागू करने की बात कही थी, जबकि भारत फॉलो करता है क्या, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अर्थात जो विधि द्वारा, जो संविधान में लिखा गया है, जो संविधान में लिखा गया है उसी के अनुसार क्या करना है, प्रोसेस करना है, प्रक्रिया करना है। उसी के आधार पे हम क्या करेंगे, किसी चीज को मूल्यांकन करेंगे जो संविधान में दिया गया है। लेकिन कौन से वाद में ये बोल दिया कि संविधान सबके लिए, भारत में सबके लिए सही है, लेकिन एक वाद में एक एक्सेप्शन दे दिया कि वहां पे विधि की उचित या सम्यक प्रक्रिया लागू होगा, जो भारत में नहीं लागू होता है, सिर्फ एक जगह। तो वो मेनका गांधी केस था और वो आर्टिकल 21 को लेके था। और यही कारण है कि आर्टिकल 21 क्या हो रहा है, व्यापक होता जा रहा है, इसका विस्तार होता जा रहा है। ठीक है, तो आर्टिकल 21 के लिए मेनका गांधी ने बोला कि यहाँ पे विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया लागू न होके विधि की उचित या सम्यक प्रक्रिया लागू होती है। चलो साहब, ये भी मान लिए और ये भी जान लिए। तो फिर ये कौन सी बला है कि विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया क्या होता है, विधि द्वारा निर्मित प्रक्रिया क्या होता है और विधि की उचित या सम्यक प्रक्रिया क्या होती है, इसको समझते हैं और यहां से क्वेश्चन आते हैं, तो इसको समझना जरूरी है। तो देखो, विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया कहाँ कहाँ पे लागू है, तो जापान में लागू है और भारत में लागू है। पहला तो क्वेश्चन यहीं से पूछ लिया जाएगा कि कहाँ लागू है। तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान में है और भारत में है। अर्थात यहाँ पे विधि को सर्वोच्च माना जाता है। जो संविधान में विधि लिखा गया है, संविधान में जो प्रावधान दिए गए हैं, उसको क्या माना जाता है, सर्वोच्च माना जाता है। अर्थात संविधान क्या है, सर्वोच्च है, संविधान सर्वोच्च है, उसी में जो प्रावधान दिए गए हैं उसी के अनुसार चलना है। ये है विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो विधि द्वारा निर्मित प्रक्रिया क्या है, तो विधि द्वारा निर्मित प्रक्रिया ब्रिटेन में पाया जाता है। और इसमें क्या होता है कि विधि कौन बनाता है, तो संसद बनाता है, ठीक है, संसद बनाता है। तो यहाँ पे विधि द्वारा निर्मित मतलब विधि जो बनाने वाला है, अर्थात संसद के द्वारा जो नियम बनाया जाएगा, कानून बनाया जाएगा, उसको सर्वोच्चता दिया जाएगा। अर्थात यहाँ पे संसद क्या हो जाएगा, सर्वोच्च हो जाएगा। पहले केस में क्या बोला, संविधान सर्वोच्च है, लेकिन विधि द्वारा निर्मित प्रक्रिया में क्या है, संसद सर्वोच्च है। क्यों? क्योंकि जो विधि बनाती है वो कौन बनाती है, संसद बनाती है। और विधि के द्वारा निर्मित प्रक्रिया मतलब कि जो विधि के द्वारा प्रक्रिया बनाया जाए, अर्थात जो संसद प्रक्रिया बना दे वही सर्वमान्य है। तो साहब, विधि की उचित या सम्यक प्रक्रिया क्या होता है और कहाँ पाया जाता है, तो विधि की उचित प्रक्रिया या सम्यक प्रक्रिया अमेरिका की कहानी है ये। इसमें क्या होता है कि कोई विधि है, कोई कानून है, वो कानून उचित है कि नहीं, सम्यक है कि नहीं, वो डिसाइड करेगा कौन, सुप्रीम कोर्ट। मतलब विधि की जांच या मूल्यांकन कौन करेगा कि उचित है कि नहीं, वर्तमान समय में उचित है, प्रासंगिक है कि अप्रासंगिक है, सम्यक है कि नहीं, समय के अनुसार है कि नहीं, ये कौन डिसाइड करता है, सुप्रीम कोर्ट। अर्थात जहां पे न्यायालय क्या हो जाए, सर्वोच्च हो जाए, उसको बोलते हैं विधि की उचित प्रक्रिया, ठीक है। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को क्या माना जाता है, सर्वोच्च, या न्यायालय को सर्वोच्च माना जाता है। तो I think तीनों क्लियर हो गया। अब एक केस आता है, पूछा जाता है कि जो हमारा इथोनेसिया है, भारत में इथोनेसिया का दया मृत्यु या दया मृत्यु इसको बोलते हैं, दया मृत्यु का चर्चा या दया मृत्यु पे कौन सा विवाद दिया गया था, कौन सा वाद था सुप्रीम कोर्ट का? तो अरुणा शानबाग केस था जो 2011 में था, जिसमें दया मृत्यु पे सुप्रीम कोर्ट ने विचार किया था और विचार किया था कि हम एक्टिव, ये बोला था कि हम एक्टिव यूथनेसिया या सक्रिय दया मृत्यु नहीं दे सकते, पैसिव दे सकते हैं। पैसिव का मतलब क्या कि अगर कोई वेंटिलेटर पे है और फूड पाइप के द्वारा खाना खा रहा है तो वो जो सपोर्ट दिया जा रहा है उसको हटा सकते हैं। लेकिन एक्टिव का मतलब कोई ऐसा नहीं कि पॉइजन या कोई ऐसा इंग्रेडिएंट दे दिया जाए जो व्यक्ति आईसीयू में है या बहुत बीमार है, उसको एक्टिव इंग्रेडिएंट दे दिया जाए और उसकी मृत्यु हो जाए। ये पक्ष में नहीं था कौन, सुप्रीम कोर्ट में। तो ध्यान रखना कि दया मृत्यु की याचिका अरुणा शानबाग केस में आया था, जिसमें एक्टिव यूथेनेसिया को स्वीकार नहीं किया था, पैसिव यूथेनेसिया को स्वीकार किया था। तो अरुणा शानबाग केस भी याद रखना है, ठीक। अब आ जाते हैं कि हम लोग जानते हैं कि अल्पसंख्यक की बात करते हैं तो हम ये भी जानते हैं कि दो आधार पे पाया जाता है। एक तो देखा जाता है कि अल्पसंख्यक राष्ट्रीय स्तर पे होता है, राष्ट्रीय स्तर पे, और एक क्या होता है हमारा राज्य के स्तर पे, ठीक है, अल्पसंख्यक। दूसरी बात है कि अल्पसंख्यक देखा जाए राष्ट्रीय स्तर में तो दो आधार पाया जाता है। क्या पाया जाता है राष्ट्रीय स्तर पे? एक भाषाई आधार पे, ठीक है, और दूसरा धार्मिक आधार पे। यही हमारा क्या है, राष्ट्रीय स्तर पे अल्पसंख्यक को डिसाइड किया जाता है। तो साहब ये जो भाषाई और धार्मिक आधार पे अल्पसंख्यक डिसाइड किया गया था तो कौन से केस में किया गया था, क्वेश्चन यहाँ है। ये तो हम जानते हैं कि भाषाई आधार पे, धार्मिक आधार पे अल्पसंख्यक को माना जाता है, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय स्तर पे माना जाता है। तो ये साहब केस था TM Pai foundation case, TM Pai foundation case 2002 में। इसने ही क्लियर कट बताया था कि दो आधार पे, राष्ट्रीय आधार पे और राज्य के आधार पे हम क्या देख सकते हैं, अल्पसंख्यक दे सकते हैं। और राष्ट्रीय आधार पे बताया था भाषाई और धार्मिक। राज्य के स्तर पे क्या देखेगा, तो राज्य के स्तर पे देखेगा जहां पे हिंदू क्या है, हिंदू क्या है, अल्पसंख्यक है। वो कौन कौन से राज्य हैं, तो वो 6 राज्य हैं। कौन कौन से राज्य स्तर पे, जम्मू और कश्मीर, पंजाब, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश। इन राज्यों में हिंदू क्या है, अल्पसंख्यक है। बाकी राष्ट्रीय स्तर पे कौन, भाषाई आधार पे और धार्मिक आधार पे 6 अल्पसंख्यक हैं राष्ट्रीय स्तर पे। तो राष्ट्रीय स्तर पे कौन कौन है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, जैन है, बौद्ध है और पारसी है। ये 6 हैं, तो दोनों में 6-6 हैं, पहली बात, ठीक है। तो साहब ये जो अल्पसंख्यक हैं वो किस पे डिसाइड किया है था सुप्रीम कोर्ट ने, तो ये ध्यान रखना कि अल्पसंख्यक डिसाइड किया था जनसंख्या के आधार पे। किस पे, जनसंख्या के आधार पे, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सर कि कौन से आर्टिकल में अल्पसंख्यक वर्ड दिया गया है या संविधान में अल्पसंख्यक शब्द प्रयोग किया गया है, कौन से आर्टिकल में? तो आर्टिकल 30 में ही केवल यूज किया गया है, आल्दो 29 में भी बात किया गया लेकिन 30 में ही यूज किया गया है, ये ध्यान रखना है।
ये भी खत्म हो गया हमारा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब जरा अब आते हैं कि रिट में, रिट हमें मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट रिट जारी कर सकता है, कौन से आर्टिकल के तहत? ये 32 के तहत। हाई कोर्ट कौन से आर्टिकल के तहत रिट जारी कर सकता है? 226 के तहत। कितने प्रकार के रिट होते हैं? 5 प्रकार के। तो कौन कौन? तो एक होता है हमारा बंदी प्रत्यक्षकरण या हैबियस कॉर्पस, ठीक है। दूसरा होता है ये परमादेश, ठीक है। और तीसरा होता है हमारा क्या? उत्प्रेषण और प्रतिषेध, ठीक। और चौथा हमारा क्या होता है? चौथा हमारा सॉरी पांचवा अधिकार परीक्षा जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये 5 होते हैं। अब हम एक एक को करते हैं, जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो उठाते हैं। तो देखो सर, क्वेश्चन हैबियस कॉर्पस में पूछा जाता है, तो हैबियस कॉर्पस का मतलब क्या होता है कि बंदी को क्या किया जाए? पेश किया जाए। जो भी बंदी बनाया गया है वो पेश किया जाए। तो ये हैबियस कॉर्पस में है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि पेश किया जाए, ये बोला जाता है, इसका मतलब ही होता है पेश करना। लेकिन बात यह है कि ये किनके खिलाफ जारी किया जा सकता है? तो लोक प्राधिकारी का मतलब जो सरकार की जितनी संस्थाएं हैं, संस्था और व्यक्ति आ जाएंगे, संस्था और व्यक्ति आ जाएंगे, ठीक है ना, ये लोक प्राधिकारी में। लेकिन बंदी प्रत्यक्षीकरण में जानते हो कि पुलिस आता है और पुलिस गिरफ्तार करेगा, तो पेश करने का अधिकार किसमें? बंदी को पेश किया जाए, हैबियस कॉर्पस में होगा, तो पुलिस पेश करेगा। तो ये समझ में आ रहा है कि लोक प्राधिकारी तो होगा ही इसमें। लेकिन ध्यान रखना कि इसमें लोक प्राधिकारी और निजी व्यक्ति, अगर कोई निजी आदमी भी क्या करे, किसी को बंदी बना के रखा है या उसको बंधुआ मजदूरी करा रहा है, तो वो भी जा सकता है हैबियस कॉर्पस में, निजी व्यक्ति। तो ध्यान रखना है कि लोक प्राधिकारी और निजी व्यक्ति दोनों शामिल है। ये क्वेश्चन जहां पे पूछा जा सकता है। दूसरा है परमादेश। परमादेश का मतलब क्या है? परमादेश का मतलब कि हम आदेश देते हैं, आदेश देते हैं कि आप ये कर्तव्य करो या अपना जो काम नहीं कर रहे हो वो काम करो, हम आदेश देते हैं, परमादेश है। ये परमादेश तो ठीक है, तो किसके खिलाफ जारी किया जा सकता है? तो ये ध्यान रखना, परमादेश ज्यादातर किसके खिलाफ किया जाता है? लोक अधिकारी के। लोक अधिकारी क्या निजी व्यक्ति में किया जा सकता है परमादेश? तो निजी व्यक्ति में नहीं किया जा सकता, ध्यान रखना, निजी को नहीं किया, जबकि हैबियस कॉर्पस में किया जाता है। तो लोक अधिकारी में हमने कहा सरकार की वो संस्था और व्यक्ति सब शामिल है, तो इसमें तो न्यायाधीश भी शामिल है, इसमें प्रेसिडेंट भी शामिल है, इसमें गवर्नर भी शामिल है। तो क्या इनके खिलाफ भी हम कर सकते हैं परमादेश? हो सकता है जारी? तो ध्यान रखना एक्सेप्शन कि परमादेश न्यायाधीश के खिलाफ, प्रेसिडेंट के खिलाफ, गवर्नर के खिलाफ जारी नहीं कर सकते।
न्यायाधीश प्रेसिडेंट और गवर्नर के खिलाफ नहीं जारी कर सकते। लेकिन न्यायाधीश में एक और लोचा ये है कि अगर न्यायाधीश प्रशासनिक काम कर रहा है, प्रशासनिक कार्य कर रहा है, न्यायिक कार्य नहीं कर रहा है, प्रशासनिक कार्य कर रहा है, तो फिर उसके खिलाफ जारी हो सकता है परमादेश। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। नेक्स्ट आता है प्रतिषेध या उत्प्रेषण। अब प्रतिषेध और उत्प्रेषण का अक्सर क्या होता है कि कंफ्यूजन हो जाता है, तो ध्यान रखना कि जुडिशियल बॉडी और क्वासी जुडिशियल, मतलब न्यायिक और अर्ध न्यायिक, ये दोनों के खिलाफ ही जारी होता है और कहीं नहीं होता है। मतलब एक तरह से जो जुडिशियल बॉडी होती है उन्हीं के खिलाफ जारी होता है या क्वासी जुडिशियल, बस दो ही एग्जाम्पल हैं। और इसमें क्या बोलता है कि न्यायिक, जैसे एक कहानी समझ लो कि ऐसा है ना कि हाई कोर्ट है, हम यूपी में बैठे हैं और बहुत सारे जिला है और जिला में जिला न्यायाधीश बैठते हैं या सत्र न्यायालय होता है। ये सत्र न्यायालय क्या कर दे कि अपना उनका क्षेत्र निर्धारित है और वो क्षेत्र से बाहर जाके क्या कर दे, निर्णय सुना दे, निर्णय सुना दे। तो क्षेत्र से बाहर जाके निर्णय सुना दे तो जाके ये प्रतिषेध और उत्प्रेषण लगता है। अब बात ये क्या है कि कब लगेगा, तो प्रतिषेध बोलता है कि ये निर्णय नहीं सुनाया रहता है। कौन? सत्र न्यायालय निर्णय नहीं सुनाया रहता है, अपने क्षेत्र में रहो ये बात बोलता है, मतलब अपने क्षेत्र से बाहर नहीं जाना है। ये प्रतिषेध बोलता है कि अपने क्षेत्र से बाहर नहीं जाना, अपने क्षेत्र में ही सुनाना है। किसको बोल रहा है? सत्र न्यायालय को या क्वासी जुडिशियल बॉडी को बोल रहा है। लेकिन हुआ क्या कि क्षेत्र से बाहर जाकर निर्णय सुना दिया कोई सत्र न्यायालय या क्वासी जुडिशियल बॉडी, निर्णय तो सुना दिया, तब क्या होगा? तब यहाँ पे उत्प्रेषण आएगा। तब उत्प्रेषण बोलेगा कि ये निर्णय जो सुनाया है वो तुम्हारे क्षेत्राधिकार से बाहर है, अतः इसको हम क्या कर रहे हैं, रद्द कर रहे हैं, तो रद्द कर देगा हाईकोर्ट। समझ में आ रहा है? प्रतिषेध क्या है? निर्णय सुनाने से पहले तक लगा रहता है, अपने क्षेत्र में ही से बाहर ना आने का, तो निर्णय नहीं सुना। जब निर्णय सुना दिया जाए किसी सत्र द्वारा या न्यायालय या क्वासी जुडिशियल द्वारा, तो उस निर्णय को रद्द करने पे कौन सा लग जाएगा? उत्प्रेषण लग जाएगा। बस खत्म, दोनों में अंतर समझ में आया। अब आते हैं अधिकार परीक्षा। अधिकार परीक्षा लास्ट वन है, पांचवा। इसमें क्या है कि कोई लोक पद पे कोई व्यक्ति क्या करे, दावा करे, तो उस दावे की जांच किया जाता है। कोई लोक पद पे बैठा हुआ है और उस पद पे के दावा करे या दावे की वैधता की जांच करना हो तो वो किससे होगा? सुप्रीम कोर्ट से या हाई कोर्ट से होगा। ठीक है, ये पांच प्रकार के होते हैं। तो ये हम लोग समझ लिए जहां से क्वेश्चन गलत होते हैं। अब पूछा जाता है, ये बहुत लोग कंफ्यूजन होते हैं कि मार्शल लॉ कौन से आर्टिकल में बोला गया था? आर्टिकल 34 में बोला गया है। अच्छा, किसमें बोला गया है कि संसद को कानून बनाने का अधिकार है? मौलिक अधिकार से संबंधित कानून बनाने का अधिकार कौन से आर्टिकल में है? तो 35 में। सिंपल, सब कोई जानते होंगे, लेकिन ये सैनिक अधिकार वाले में बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो वो बताना था हमको। ठीक है, तो ये हमारा आज का पूरा लेक्चर खत्म हुआ। आप लोग इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए। ठीक, चलिए, thank you, thank you so much.